साथियों, परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाने वाले TOP 51 GK के क्वेश्चंस को आज की इस क्लास में देखेंगे। तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये क्वेश्चन साथियों आपके ssc के सभी एग्जाम्स, railway के सभी exams, UP police, Bihar police, MP police, Rajasthan police, Haryana police, सभी एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, तो आपको कंप्लीट देखना है। और ये क्वेश्चंस बहुत सारे एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा बार रिपीट हुए हैं, तो कंप्लीट आपको देख लेना है। इक्यावन क्वेश्चन में से पचास क्वेश्चन हम आपको बताएंगे और इस वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन आपसे पूछेंगे, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए बिना देरी किए हुए क्लास को शुरू करते हैं। और आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है, बाबा गरिया पूजा त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो साथियों देखिएगा ध्यान से, ये जो त्यौहार है बाबा गरिया पूजा त्यौहार, ये भारत के त्रिपुरा राज्य में मनाया जाने वाला एक त्यौहार है। तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, त्रिपुरा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? यानी ये जो जोड़ा आपको दिया हुआ है, ठीक है, इनमें से कौन सा एक गलत है? देखिए बिहू जो है असम राज्य का त्यौहार है, बिल्कुल सही है। ओनम जो है ये आंध्र प्रदेश लिखा है, ये गलत है साथियों, क्योंकि ओनम जो है ना ये केरल राज्य का त्यौहार है, केरल, ठीक है। बाकी देखिए पोंगल तमिलनाडु में मनाया जाता है, बैसाखी पंजाब में। ऑप्शन नंबर बी जोड़ा गलत था, यही आपका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस त्यौहार में सूर्य की पूजा की जाती है? तो साथियों आपने छठ पूजा का नाम सुना होगा। छठ पूजा ज़्यादातर बिहार में, यूपी में मनाया जाता है, ठीक है। और छठ पूजा में सूर्य देवता की आराधना की जाती है, सूर्य देवता की पूजा की जाती है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option number C, Chhath Puja. Next question है, अमीर खुसरो का नाम जोड़ा जाता है किससे? अब यहाँ पर देखना, अमीर खुसरो ने सितार का भी आविष्कार किया था, तबला का भी आविष्कार किया था। तो यहाँ पर करेक्ट आएगा ए और सी दोनों, थोड़ा मिसटाइप हो गया है, तो याद रखना अमीर खुसरो को सितार और तबला इन दोनों का ही आविष्कारक माना जाता है। भारतीय मुद्रा का नाम रुपया किसने रखा था? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए भारतीय मुद्रा जो है, भारत का जो मुद्रा है जिसको हम रुपया बोलते हैं, तो ये जो रुपया नाम है ये किसने रखा था? तो याद रखिएगा सूरी वंश के संस्थापक जो थे ना शेर शाह सूरी ने। तो राइट आएगा option number B, Sher Shah Suri. Bharat के राष्ट्रीय चिन्हों में कितने शेर होते हैं? अब देखिए भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है उसमें कितने शेरों को दर्शाया गया है? तो साथियों चार शेरों को। तो इस क्वेश्चन के लिए आंसर आप क्या बताओगे? ऑप्शन नंबर बी, चार शेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका में प्रवास के दौरान महात्मा गांधी ने निम्न में से किस पत्रिका का प्रकाशन किया था? अब देखिए साउथ अफ्रीका में जिस वक्त गांधी जी रहते थे उस वक्त उन्होंने वहां एक पत्रिका का प्रकाशन किया था। वही आपको बताना है इस क्वेश्चन में कि वह पत्रिका कौन सी थी। तो याद रखिए करेक्ट आएगा option number D, Indian Opinion, याद रखिएगा, ठीक है। देखिए गांधी जी की बात करें तो ये अठारह सौ संतानवे में लॉ की पढ़ाई करने के लिए, ठीक है, कहाँ गए थे? अठारह सौ तिरा, याद रखिएगा अठारह सौ देखिए अठारह सौ तिरानबे में ये जो है साउथ अफ्रीका गए थे, ठीक है, 1893 में। और ये कब वापस आए थे? तो भाई ये 1915 में वापस आ गए थे, 1915 में, लगभग 21 वर्ष तक जो है ये साउथ अफ्रीका में रहे थे। कौन? तो याद रखना महात्मा गांधी जी। तो देखो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा इंडियन ओपिनियन, ये भी आपको याद रखना है। आगे देखिए, भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी द्वारा किस स्थान पर साबरमती आश्रम की स्थापना की गई थी? तो साथियों भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी द्वारा किस स्थान पर साबरमती आश्रम की स्थापना की गई थी? करेक्ट आएगा अहमदाबाद में। जनता पार्टी के शासनकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? देखिए जनता पार्टी के शासनकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति थे नीलम संजीव रेड्डी। और साथियों यहाँ आपको याद रखना है, नीलम संजीव रेड्डी भारत के एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति हैं जो कि निर्विरोध चुने गए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई? यानी इनमें से कौन सी घटना है जो सबसे पहले हुई थी? चलिए देखते हैं। तो भाई खेड़ा सत्याग्रह यहाँ पर आपका हो जाएगा 1918 में ये हुआ था, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात करें तो ये 1930 में हुआ था। असहयोग आंदोलन 1920-22 में और चंपारण सत्याग्रह 1917 में। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या हुआ था? 1917 वाला यानी चंपारण चंपारण सत्याग्रह। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आएगा। हॉकी में पेनल्टी स्ट्रोक कितनी दूरी से मापा जा, मारा जाता है? तो हॉकी का जो खेल होता है जब उसमें पेनल्टी स्ट्रोक मारा जाता है तो गोल से आठ गज की दूरी से मारा जाता है। याद रखना ऑप्शन नंबर ए आठ गज। 1905 में पहले ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत कौन सा था? याद रखना 1905 से पहले ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा जो प्रांत था वो था साथियों बंगाल। करेक्ट है option number C. Next question है 1935 के अधिनियम किस समिति पर आधारित थी? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। याद रखना 1935 का जो साथियों अधिनियम था वो साइमन कमीशन पर आधारित थी। नेक्स्ट है यूनेस्को द्वारा विश्व के सबसे ज़्यादा हेरिटाइना सिटी किस देश का है? तो देखिए यूनेस्को द्वारा विश्व के सबसे ज़्यादा हेरिटाइना सिटी जो है वो इटली का है, ठीक है। इटली के कितने हेरिटाइना सिटी हैं? तो 59 और इंडिया के 42, याद रखना। नेक्स्ट है डाक वितरण में तीव्रता लाने हेतु भारत में पिन कोड प्रणाली की शुरुआत कब हुई थी? तो साथियों डाक वितरण में तीव्रता यानी तेजी लाने हेतु भारत में पिन कोड प्रणाली की शुरुआत 15 अगस्त 1972 को हुई थी, याद रखना। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से वह इस्पात संयंत्र कौन सा है जिसका स्थापना द्वितीय योजना के दौरान नहीं की गई थी? तो देखिए भिलाई, दुर्गापुर और राउरकेला स्टील प्लांट की स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी। द्वितीय पंचवर्षीय योजना 1956 से इकसठ तक चली थी, जो कि पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। और ये देखिए बोकारो इस्पात प्लांट जो है ये दूसरी पंचवर्षीय योजना में स्थापित नहीं की गई थी, तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। स्पाइकर शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े हैं? तो देखिए ये जो शब्द है साथियों स्पाइकर शब्द, ये वॉलीबॉल खेल से संबंधित एक शब्दवाली है, करेक्ट आएगा वॉलीबॉल।
संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किस नाम से किया गया है? तो संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख भारत तथा इंडिया नाम से किया गया है, ऑप्शन नंबर ए। राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अधिनियम के द्वारा दी गई थी? तो देखिए, राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत दी गई थी, याद रखना। भारतीय संविधान में निहित मौलिक अधिकारों की अवधारणा किस देश के संविधान से ग्रहण की गई है? बात करें मौलिक अधिकार की तो इसको संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से भारतीय संविधान में लिया गया है। इसका प्रावधान भारतीय संविधान के भाग तीन में है और अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक में मूल अधिकार यानी फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताया गया है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म और मृत्यु कब हुई थी? देखिए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म हुआ था साथियों अठारह सौ इक्यानबे में, ठीक है, और इनकी मृत्यु हुई थी 1956 में। तो राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, जंतुओं एवं पादपों के वैज्ञानिक वर्गीकरण से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो देखिए, जंतुओं एवं पादपों के वैज्ञानिक वर्गीकरण से संबंधित विज्ञान की जो शाखा है वो वर्गिकी कहलाती है। राइट है ऑप्शन नंबर बी, वर्गिकी। कोशिका का जीवित अंश जो होता है वो जीव द्रव्य कहलाता है, ठीक है। तो इसमें से किसे शामिल किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर डी, देखिए कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य तथा अन्य कोशिकांग भी जीव द्रव्य में शामिल होते हैं, याद रखना। क्या कारण है कि व्यक्ति चट्टान पर प्रहार करते हुए चोटिल हो जाता है? अब देखिए, यहाँ पर एक चट्टान रखा हुआ है, पत्थर है, जब आप उसको लात मारते हो तो आपको भी चोट लग जाता है, लगता है ना। ये किसके कारण होता है? तो ये प्रतिक्रिया के कारण होता है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, यानी न्यूटन का जो थर्ड लॉ है, थर्ड लॉ ऑफ न्यूटन, उसके कारण ये होता है, याद रखना। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पूर्वोत्तर की सात बहनों का सदस्य है? अब पूर्वोत्तर में जो सात राज्य हैं इनमें से एक कौन सा उसका सदस्य है? तो Tripura, option number B correct आएगा साथियों। आगे देखिए, संघ राज्य क्षेत्र पुडुचेरी की सीमा किस राज्य के साथ स्पर्श नहीं करती है? तो मणिपुर, आंध्र प्रदेश, केरल से करती है, कर्नाटक से नहीं करती है, तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। भारत का क्षेत्रफल पाकिस्तान से लगभग कितना गुना अधिक है? तो देखिए, भारत का जो संपूर्ण भारत का जो क्षेत्रफल है वो पाकिस्तान से लगभग चार गुना अधिक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ स्थित है? साथियों ये मनीला में स्थित है, याद रखना, मनीला, मनीला जो कि फिलीपींस की राजधानी है, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, फिलीपींस। अगला है Lakshmibai national college of physical education कहाँ स्थित है? देखिए Lakshmibai national college of physical education जो है ये ग्वालियर मध्य प्रदेश में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। मोहिनीअट्टम नृत्य रूप का विकास निम्नलिखित में से किस राज्य में हुआ? तो मोहिनीअट्टम जो है ये केरल राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है, तो भाई इसका विकास केरल में ही होगा, ऑप्शन नंबर सी।
आगे देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, निम्नलिखित में से प्रसिद्ध वायलिन वादक कौन है? यानी इनमें से कौन एक प्रसिद्ध वायलिन वादक हैं? तो option number A professor T N Krishnan. अगला है, निम्नलिखित प्रसिद्ध नर्तकियों में से कौन ओडिसी नृत्य शैली की प्रतिपादक नहीं है? यानी इनमें से कौन ओडिसी नृत्य की नृत्यांगना नहीं है? तो भाई माधवी मृदुल, सोनल मानसिंह और संयुक्ता पानीग्राही, ये सभी जो है ओडिसी नृत्य से संबंधित हैं, लेकिन पद्मा सुब्रमण्यम जो है ये ओडिसी की नृत्यांगना नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। तानसेन सम्मान किस राज्य की सरकार ने शुरू किया था? तो तानसेन सम्मान जो है ना साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है और इसको मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने शुरू किया था। आगे देखिए नेक्स्ट है मल्लिका साराभाई निम्नलिखित में से किसके साथ जुड़ी है? तो मल्लिका साराभाई साथियों कुचिपुड़ी नृत्य की एक नृत्यांगना है। तो कुचिपुड़ी जो कि भारत का एक शास्त्रीय नृत्य है आंध्र प्रदेश राज्य का, तो शास्त्रीय नृत्य करेक्ट होगा। वेदों की ओर सरल लो इस आदर्श वाक्य को किसने प्रतिपादित किया था? तो करेक्ट आएगा स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने। इन्होंने 1875 में आर्य समाज की स्थापना की थी और इन्होंने ही ये नारा दिया था कि वेदों की ओर लौटो। पंडवानी किस प्रदेश का लोक नृत्य या लोकनाटक है? तो पंडवानी की बात करें तो ये छत्तीसगढ़ राज्य का एक लोक नृत्य लोकनाटक है। अगला है हुसरी और बिहुना किस प्रदेश के नृत्य के रूप हैं? तो देखिए हुसरी और बिहुना जो है ये पश्चिम बंगाल के लोक नृत्य रूप हैं, याद रखना। वात्सल्य मेला प्रतिवर्ष कहाँ आयोजित किया जाता है? तो साथियों वात्सल्य मेला जो है ये प्रतिवर्ष नई दिल्ली में आयोजित किया जाता है, option number D. Next question देखिए, हर वर्ष दिसंबर महीने में होने वाला हॉर्नबिल उत्सव किस भारतीय राज्य का मुख्य उत्सव है? तो हॉर्नबिल उत्सव नागालैंड राज्य का मुख्य उत्सव है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। कौन सा हिंदू पर्व थारू जनजाति द्वारा शोक पर्व के रूप में मनाया जाता है? तो देखिए करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी दीपावली। अगला है छोटी तीज का त्यौहार हिंदू पंचांग के अनुसार किस माह में मनाया जाता है? तो साथियों देखिए छोटी तीज का जो त्यौहार है याद रखना ये श्रावण महीने में मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी। दिल्ली के किस सुल्तान को उसकी उदारता के कारण लाख बख्श के नाम से पुकारा जाता था? तो राइट आएगा कुतुबुद्दीन ऐबक को। साथियों याद रखना कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही गुलाम वंश की स्थापना की थी 1206 में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने किया था? देखिए चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण कराया था राणा कुंभा ने, करेक्ट आएगा option number C. India wins freedom पुस्तक के लेखक कौन है? तो करेक्ट आएगा मौलाना आजाद। मौलाना अबुल कलाम आजाद की आत्मकथा है, याद रखना। आगे देखिए नेक्स्ट है, प्राचीन पौराणिक और विश्वविख्यात हरिहर क्षेत्र का मेला कहाँ लगता है? तो भाई करेक्ट आएगा साथियों बिहार में, ऑप्शन नंबर ए। जल्लीकट्टू नामक त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो जल्लीकट्टू नामक त्यौहार जो है ये तमिलनाडु में मनाया जाता है। जिस वक्त तमिलनाडु में पोंगल मनाया जाता है उसी उसी समय ये जल्लीकट्टू नामक त्यौहार भी मनाया जाता है। संत कबीर के सम्मान में मगहर महोत्सव कब प्रारंभ किया गया था? तो देखिए संत कबीर के सम्मान में मगहर महोत्सव ये 1990 में प्रारंभ किया गया था, याद रखना। तीजन बाई किस लोक नृत्य गायन से संबंधित है? तो तीजन बाई का संबंध पंडवानी से है, जो कि साथियों मैंने बताया छत्तीसगढ़ का लोक नृत्य है। बच्चा नगमा किस राज्य के पुरुषों का प्रमुख लोक नृत्य है? तो देखिए बच्चा नगमा जो है ये हिमाचल प्रदेश राज्य के पुरुषों का एक प्रमुख लोक नृत्य है। नृत्य नाटक सूरदास एवं शंकरिया किस पेशेवर जाति से संबंध रखते हैं? तो भाई नृत्य नाटक सूरदास एवं शंकरिया जो है ये भवाई जाति से संबंध रखते हैं, याद रखना। एक क्वेश्चन आपके लिए है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कि गरबा लोक नृत्य कला शैली कहाँ प्रचलित है? महाराष्ट्र में, गुजरात में, राजस्थान में या पंजाब में? सभी साथी इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और साथियों क्वेश्चंस कैसे थे, आपको ये क्लास कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में बताना। मैंने बहुत ही जल्दी आपको ये क्लास कंप्लीट कराया, पूरे इक्यावन क्वेश्चंस आपने आज पढ़ लिए जो कि बार-बार पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो उम्मीद करते हैं आपको क्लास पसंद आया है, और अगर आपको क्लास अच्छा लगा है तो एक लाइक करना और अपने दोस्तों तक शेयर कर देना। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।